गुड मॉर्निंग बेटा। बेटा, अब तक जो हमने किया, जो हमने प्लेसेस किए थे ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh और करोड़, ये कौन से थे बेटा प्लेसेस हमारे? ये था हमारा इंडियन सिस्टम कि जो इंडिया में हमारा सिस्टम यूज होता है जिसमें हमें डिजिट्स को काउंट करना होता है, वो हमारा लाख और करोड़ वाला होता है। ठीक है, उसमें क्या है, वंस, थाउजेंड, लाख और करोड़ यूज होता है। ठीक है बेटा, लेकिन अब हम इंटरनेशनल सिस्टम, इंटरनेशनल मतलब जो सब जगह यूनिट यूज होती है, अब हम उसको देखते हैं बेटा कि वो कौन सी होती है। ठीक है, इंटरनेशनल सिस्टम क्या है बेटा कि हमारे पास प्लेस वैल्यू दूसरी तरह से भी एक दूसरा तरीका है हमारे पास प्लेसेस को काउंट करने का, तो उसे हम बोलते हैं इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू। ठीक है, इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू किस तरह से जो सभी नेशंस में यूज होती है वो क्या है, देखो वंस, टेंस, हंड्रेड्स, बेटा ये तीनों तो सेम रहेंगे, वंस, टेंस, हंड्रेड तीनों सेम रहेंगे। फिर उसके बाद क्या होगा बेटा, देखो यहाँ पर ऐसे लगा लो one thousands, one thousands, ten thousands और हंड्रेड थाउजेंड। इंडियन सिस्टम में क्या होता था, थाउजेंड और टेन थाउजेंड होता था। अब इसमें क्या होगा, वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और हंड्रेड थाउजेंड, यानी कि सेम इसके अकॉर्डिंग चलेंगे, वंस, टेंस, हंड्रेड, फिर वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और हंड्रेड थाउजेंड। क्लियर है बेटा? फिर उसके बाद हमारा क्या आता था, थाउजेंड के बाद लैख आता था। अब इसमें लैख नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, one millions, one millions, ten millions और हंड्रेड मिलियंस। क्या आएगा बेटा, वन मिलियंस, टेन मिलियंस और हंड्रेड मिलियन, यानी कि इसमें क्या चलेगा, one ten hundred, one ten hundred और वन टेन हंड्रेड। इसमें क्या है, फर्स्ट तो खाली चलेगा वन टेन हंड्रेड, सेकंड में one thousand, ten thousand, hundred thousand, फिर नेक्स्ट में वन मिलियंस, टेन मिलियंस और हंड्रेड मिलियंस। ठीक है बेटा, और इसमें पीरियड्स क्या होते हैं बेटा, देखो वंस, टेंस, हंड्रेड, इन तीनों के पीरियड्स क्या होंगे, ones, one thousand, ten thousand और हंड्रेड थाउजेंड, इनका पीरियड क्या होगा, थाउजेंड, और वन मिलियन, टेन मिलियन और हंड्रेड मिलियन का पीरियड क्या होगा बेटा, मिलियन होगा। ठीक है बेटा, क्लियर है इतना आपको? ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग कोमास भी अब हम ऐसे ही पुट करेंगे, one two three, three places count करो, कोमा लगा दो, फिर वन टू थ्री, अब देखो हंड्रेड तक थ्री प्लेसेस हुए ना, थ्री प्लेसेस के बाद कोमा, फिर से थ्री प्लेसेस। ठीक है ना, इस तरह से हम इसको बनाएंगे बेटा। ठीक है, अब देखो वर्कशीट फोर पे हम आते हैं बेटा, इसके अकॉर्डिंग चलते हैं। Rewrite the following numerals using commas in international system of numeration and then read them aloud. क्या है कि आपको नंबर्स दिए हुए हैं, आप इनमें इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग कोमास डालो।
इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग कैसे कोमा डालते हैं? थ्री के बाद कोमा, फिर से थ्री के बाद कोमा। और इंडियन सिस्टम में कैसे डलते हैं बेटा? थ्री के बाद कोमा, फिर टू के बाद कोमा, फिर टू के बाद कोमा, फिर टू के बाद कोमा। और इंटरनेशनल में थ्री के बाद कोमा, फिर से थ्री के बाद कोमा। ठीक है, अब इंटरनेशनल सिस्टम को यूज करके कोमा डालना है और फिर उसके अकॉर्डिंग हमें उसे रीड करना है। अब रीड किया हुआ तो किसे सुनाई देगा? आप क्या करोगे, उसका नंबर नेम ही लिख दोगे बेटा। देखिए इधर क्या है, worksheet one, sorry unit one, worksheet four, page 11, first sum की स्टेटमेंट लिखी है आपने। अब देखो क्या है, rewrite the following numerals using commas in international system of numeration and read them aloud. अब इन्हें रीड करो, कैसे करोगे देखो बेटा, पहले ऊपर लिख दो वंस टेंस हंड्रेड, दिखाई दे रहा है वंस टेंस हंड्रेड, फिर ऐसे लिखो वन मिलियन, फिर ten million, one thousand, sorry बेटा मैं इसे दोबारा ही लिखती हूँ, फोर नाइन, ये दरअसल ना यहाँ पे बेटा फोटो ब्लर कर रही थी, देखो इधर, ठीक है ना, वन एट टू, इस तरह से बेटा टू लिखा। अब लिखोगे वंस टेंस हंड्रेड, यहाँ तक दिखाई दिया, फिर क्या लिखोगे वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और हंड्रेड थाउजेंड, इस तरह से लिखोगे बेटा, ठीक है। अब कोमास कहाँ आएँगे, वन टू थ्री, थ्री के बाद कोमा, फिर वन टू थ्री, यहाँ कोमा आना चाहिए लेकिन आगे कुछ नहीं है तो हमें कोमा डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बेटा देखो इस कोमा में क्या है, फोर नाइन थ्री, यानी कि four hundred ninety three, four hundred ninety three ये क्या है, thousand, four hundred ninety three thousand, तो हमने लिखा यहाँ पर फोर हंड्रेड नाइन्टी थ्री थाउजेंड और फिर one hundred eighty two, one hundred eighty two, ठीक है बेटा, इस तरह से। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर लिखो वंस टेंस हंड्रेड लिखा, फिर वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, फिर हंड्रेड थाउजेंड, फोटो ब्लर कर रही है बेटा, हंड्रेड थाउजेंड, फिर वन मिलियन, फिर टेन मिलियन, ठीक है बेटा। फिर वन टू थ्री इसके बाद कोमा, वन टू थ्री इसके बाद कोमा, लगाया कोमा इस तरह से। अब देखो फर्स्ट वाले कोमा में क्या है, टेन, और टेन के ऊपर क्या लिखा हुआ देखो इधर मिलियन, तो हम क्या लिखेंगे टेन मिलियन, फिर सेकंड कोमा में क्या है? Four hundred eighty nine four hundred eighty nine four hundred eighty nine अभी एटी नाइन के ऊपर देखो क्या है? Thousand four hundred eighty nine thousand sorry thousand और लास्ट में क्या है? Seven hundred fifty two seven hundred fifty two ठीक है बेटा? इस तरह से। नेक्स्ट देखो, अब ones tens hundred thousand ten thousand one thousand ten thousand और हंड्रेड थाउज़ेंड फिर वन मिलियन फिर टेन मिलियन और फिर hundred million. One two three के बाद comma one two three three के बाद कोमा। क्या लिखोगे? आप देखो six hundred seventy six hundred seventy क्या हो गया? मिलियन। मिलियन हो गया ना? One hundred fifty seven thousand और टू हंड्रेड थर्टीन। लिख लोगे बेटा इस तरह से? नेक्स्ट नेक्स्ट सम में क्या है? देखिए write the number names of the following numerals अभी जो हमने ऊपर किए हैं, वो नंबर नेम ही थे। सेम ऐसे ही करोगे बेटा, ऊपर लिखोगे ones tens hundred one thousand ten thousand और हंड्रेड थाउज़ेंड हो गया बेटा? अब देखो four hundred nine thousand eight hundred forty six same ऐसे ही ones tens hundred one thousand ten thousand hundred thousand one million ten million और हंड्रेड मिलियन ठीक है? Four hundred ten million eight hundred thousand one hundred forty three इस तरह से लिखोगे। फिर वीडियो काफ़ी हैवी हो चुकी है बेटा। Ones tens hundred one thousand ten thousand hundred thousand one million ten million और हंड्रेड मिलियन देखो फिर two hundred seventy one million eight hundred four thousand और टेन इसमें हंड्रेड नहीं है ओनली टेन ठीक है बेटा? तो इस तरह से आप इसका वर्कशीट फोर का फ़र्स्ट और सेकंड सम बेटा पूरा का पूरा आप अपनी फेयर नोटबुक में करोगे, ठीक है? और उसके बाद जब थर्ड सम करोगे, उसके बाद आपको पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी इंटरनेशनल सिस्टम की, फिर आप इंटरनेशनल सिस्टम मैं बताऊँगी कैसे ड्रॉ करोगे, ठीक है बेटा? ओके बेटा, thanks, have a nice day.